हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों Vacancy Era Education के तहत आज हम भारतीय इलेक्ट्रिकल लिमिटेड के बारे में बात करने वाले हैं और उम्मीद करेंगे कि काफ़ी विद्यार्थियों को इसकी अपडेट मिल चुकी होगी और जिन विद्यार्थियों को नहीं मिली वो यहाँ से पूरी अपडेट के साथ वीडियो शुरू कर सकता है। अच्छी खासी पोस्टें हैं और यहाँ पे ग्यारह हज़ार से अधिक तक या फिर बात करें दस हज़ार से अधिक तक यहाँ पे सैलरी आप लोगों को दी जाएगी। पोस्टों की बात करें, पोस्टों की संख्या बिल्कुल कम है, लेकिन आप लोग देख सकते हैं अगर आपके इच्छुक हैं, ये करना चाहते हैं तो आप लोग इसमें ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। इसमें किसी प्रकार का कोई एग्जाम नहीं होगा, आप लोगों की मेरिट लिस्ट के आधार पर आप लोगों को चयनित किया जाएगा। आवेदन प्रक्रिया इसकी शुरू हो चुकी है, अभी जाएँ और अभी इस पर फॉर्म सबमिट करवा सकते हैं। इसके ऑफिशियली वेबसाइट की मैं बात करूं तो ये इसकी ऑफिशियली वेबसाइट है। कई विद्यार्थियों को इस चीज़ के बारे में बुरा भी लगेगा और कई विद्यार्थियों को अच्छा भी लगेगा। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो वैकेंसी की हम बात कर रहे हैं ये अप्रेंटिस की पोस्ट हैं और इसने फिर से 73 पदों पे एक और अप्रेंटिस के लिए अच्छी सूचना दी है और ये भारत के सभी विद्यार्थियों के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया कराई गई है, जिसमें ग्रेजुएशन और पोस्ट जो डिप्लोमा वाले विद्यार्थी हैं वही विद्यार्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। बस अगर आपके पास एक भी क्वालिफिकेशन होगी तो आप इन पोस्टों पे ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। मैं सीधा विज्ञापन के पे लेकर चलूँ तो ये इसका ऑफिशियल विज्ञापन है और यहीं से हमने इसके बारे में जानकारी ली है। जॉब लोकेशन की बात करें तो मैं बात करूं तो दोस्तों चेन्नई में आपको इसका जो ट्रेनिंग बेस होगा चेन्नई में होगा। 2019, 20 और 21 वाला विद्यार्थी इसमें आवेदन कर सकता है। ये जरा सी सूचना आप लोगों के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये थोड़ा सा क्लियर कर लीजिएगा आप लोग। साथ ही हम बात करें, ये आपको बता दें कि चेन्नई में जॉब होने की वजह से ये अप्रेंटिस की ट्रेनिंग आपको एक्सेप्ट करनी होगी नाइनटीन सेवेंटी के सेवेंटी थ्री के तहत। कैटेगरी वन और कैटेगरी टू के तहत इसमें दो पोस्टें अपडेट कराई गई है। पहली पोस्ट की बात करें तो ग्रेजुएशन वाले विद्यार्थी इसमें electrical, communication, mechanical, electronics, computer science, civil ये पोस्टें इसमें निर्धारित की गई है। ग्यारह हज़ार रुपये आपको वन ईयर तक सैलरी के रूप में दिए जाएंगे। पोस्ट जैसे इलेक्ट्रिकल की बात करें अट्ठाईस है, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेटिव की बात करें पच्चीस है और साथ ही कंप्यूटर साइंस की तीन, आ, सिविल की दो, ऐसे करके सिक्सटी थ्री पोस्टें इसमें दी हुई है कैटेगरी वन के अनुसार। इसी दौरान हम बात करें कैटेगरी टू की तो यहाँ पे इलेक्ट्रिकल, कम्युनिकेशन, मैकेनिकल वाले विद्यार्थियों की पोस्ट हैं। डिप्लोमा की क्वालिफिकेशन मांगी गई है, दस पोस्ट इसमें जारी हुई है, दस हज़ार रुपये सैलरी होगी। हर मंथ आपको इस सैलरी के रूप में दिया जाएगा और हो सके तो आप लोग अगर अप्रेंटिस करने के लिए इच्छुक हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। भारत की महारत्न कंपनी है, काफ़ी अच्छी पोस्ट है आप लोगों को। हो सकता है कि आपको यहाँ पे उसके बाद रोजगार भत्ते गवर्नमेंट के तहत जो निकाली गई योजना है उसके तहत आपको यहाँ पे गवर्नमेंट भत्ता भी दिया जाएगा अप्रेंटिस वाले विद्यार्थियों के लिए। तो दोस्तों ये इसका पूरा विवरण है और 18 से 28 या इससे अधिक तक का जो भी विद्यार्थी अप्लाई कर सकता है। और एप्लीकेशन फ़ीस की मैं बात करूँ तो किसी प्रकार का कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देना होगा, पर यहाँ पे उन्नीस, बीस और इक्कीस वाला विद्यार्थी ही इसमें अप्लाई करेगा। अब मैं फिर से रिपीट करता हूँ, देखिएगा अगर आप एक गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं और अच्छी बात है तो आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करें, और कुछ विद्यार्थी अप्रेंटिस के लिए या फिर अप्रेंटिस के साथ गवर्नमेंट जॉब की भी तैयारी करना चाहते हैं तो ये कर सकते हैं। आपको आठ घंटे की जॉब होगी और आठ घंटे के अनुसार आपको यहाँ पे दस हज़ार रुपये सैलरी के रूप में दिए जाएंगे। साथ ही आपको बता दें कि आपको यहाँ पे जो ग्रेजुएशन की पोस्ट हैं उनमें सिक्सटी थ्री पोस्ट इसमें दी हुई है। और डिप्लोमा वाले विद्यार्थियों की बात करें तो डिप्लोमा वाले विद्यार्थियों के लिए यहाँ पे दस पोस्टें दी हुई है। भारत के सभी विद्यार्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। मेरिट लिस्ट के आधार पर आपको चयनित किया जाएगा, फिर उसके बाद इंटरव्यू होगा, फिर उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन यानी कि आपको वहाँ पे ट्रेनिंग के लिए इनवाइट किया जाएगा या फिर आपको रखा जाएगा। तो ये बेसिक डिटेल है, ये बेसिक डिटेल आपको जाननी होगी जब जाके आप लोग इसमें कर पाएंगे। I hope कि ये चीज़ आप लोग समझ चुके होंगे। अब बात करें आवेदन के बारे में, तो आवेदन आपने पहले कभी इसमें फॉर्म फिल किया, अच्छी बात है, अगर नहीं किया तो आज इसमें आप, आप लोग आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की मैं बात करूं तो यहाँ पे इसका ऑफिशियली जो भी विज्ञापन है, सारे किसी भी राज्य से हो, कहीं भी किसी भी क्षेत्र से हो, तो आप लोगों को यहाँ पे इसका विज्ञापन मिलेगा। जैसे कि बात करें तो एक विज्ञापन ये दिया हुआ है और इसी दौरान हम बात करें इस विज्ञापन की तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट डिप्लोमा अप्रेंटिस भी जो गाजियाबाद से निकली हुई है उसकी यहाँ पे बात की गई है, पंद्रह नवंबर अंतिम तारीख है। इसी दौरान यहाँ पे एक इंस्टीट्यूट है जो मिश्र मिश्र धातु है, उसके बारे में यहाँ पे विवरण दिया हुआ है। तो सबके बारे में यहाँ पे अपडेट है, तो आप लोग किसी भी पोस्ट पे जाके किसी भी वैकेंसी के तहत आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बस आप लोग तैयारी अच्छी है तो आप इसमें जमा करवा सकते हैं। तो दोस्तों ये इसका विवरण है। उम्मीद करूंगा कि काफ़ी विद्यार्थियों को अच्छा लगा होगा। आज के लिए बस इतना ही, कल एक नए वीडियो के साथ फिर शुरुआत करेंगे। Thank you, जय हिंद दोस्तों।